Hello everyone, welcome to wifistudy which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रिसर्च इंस्टीट्यूट से संबंधित टॉप 25 क्वेश्चन जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और कितने क्वेश्चंस के आंसर आप सही कर पाते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलिएगा। और देखिए दोस्तों, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कंप्लीट तैयारी करने के लिए Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन सभी एग्जाम्स के लिए अवेलेबल है। आप जब भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करेंगे आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे वो मैं एक बार आपको बता देता हूँ। जब आप Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलता है दोस्तों, और वीकली टेस्ट, अनलिमिटेड एक्सेस, आप किसी भी टाइम पे किसी भी एजुकेटर क्लास देख सकते हैं। पर्सनल गाइडेंस आपको मिलती है, टेस्ट एनालिसिस मिलता है, एक्सपर्ट गाइडलाइंस मिलती है, स्टडी मटेरियल, स्टडी प्लानर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक स्टूडेंट को एग्जाम क्लियर करने में चाहिए होती है। जैसे कि एक डाउट क्लियरिंग सेशन होता है दोस्तों Unacademy पर, जिसमें आप डायरेक्टली लाइव बातचीत कर सकते हैं अपने एजुकेटर से जब भी डाउट आए आपको लाइव क्लास के अंदर ही, ठीक है। तो और देखिए, जब भी आपको सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना होगा तो आप स्टडी टेन कोड अप्लाई करके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चाहे जिस भी एग्जाम के लिए आप ज्वाइन करें, SSC, बैंक, railway, यूपीएससी, किसी भी कैटेगरी में मतलब, ठीक है। और फ्री क्लासेस के लिए भी दोस्तों आप इस कोड को अप्लाई कर सकते हैं। कॉम्बैट में एनरोल कर सकते हैं, संडे टू संडे आपको कॉम्बैट होता है। और इसमें दो, दोस्तों आपको 8 दिसंबर से एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, सफलता बैच SSC कैटेगरी में, आप इसमें भी एनरोल कर सकते हैं। और SSC कैटेगरी के एक बार प्राइस चेक कर लीजिए, क्या प्राइस है 1 मंथ, 3 मंथ, 6, 1 और 2 ईयर के लिए। और जब भी आप ये ज्वाइन करने वाले हो दोस्तों, आपको स्टडी 10 कोड अप्लाई करना है और 1 मंथ की जो फीस हो जाएगी आपकी 24 मंथ में 325 पर मंथ आपको पेड करना है, 12 मंथ में 542 और 6 मंथ के लिए 900 पर मंथ। तो आपके लिए सबसे बेस्ट है 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन। कोड अप्लाई करके ज्वाइन करेंगे तो और भी कम ये आपके लिए हो जाएगा। आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, Saurabh Malik ऑफिशियल के नाम से है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा या फिर डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं। और मेरी दो Special क्लासेज होती है दोस्तों रेगुलर Unacademy लर्निंग ऐप पे, जिसमें 2:30 बजे और रात के 11 बजे ये दो क्लासेज होती है। रात को जीके क्विज होता है जो कि बहुत ही बेहतरीन होता है, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट ज्वाइन करते हैं। आप भी स्टडी 10 कोड लगा के फ्री ऑफ कॉस्ट इस क्लास को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि आज की वीडियो में हम रिसर्च इंस्टीट्यूट कवर करने वाले हैं, ठीक है। रिसर्च इंस्टीट्यूट से संबंधित क्वेश्चंस भी होंगे और सबसे पहले मैं आपको list of research institute cover करा देता हूं, यानी कि डायरेक्ट फॉर्म में, और फिर एमसीक्यूज की फॉर्म में एक टेस्ट भी ले लूंगा साथ ही साथ, तो आपको ये सारे याद हो जाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और लाइक तो जैसे मैंने आपको बोल ही दिया, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरी दोस्तों Special क्लासेस देखना चाहते हैं तो Unacademy पे जाके देख सकते हैं, टेलीग्राम ज्वाइन करके वहाँ पे भी लिंक मैं शेयर कर देता हूँ। तो शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहला लिखा है दोस्तों सेंट्रल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट।
Central forest research institute कहाँ पे है? देहरादून में है, ठीक है। तो यहाँ पे सेंट्रल फॉरेस्ट की बात की गई है तो फॉरेस्ट आपको याद रखना है, फॉरेस्ट किससे रिलेटेड हो जाएगा? देहरादून से। Cancer, Indian cancer research institute Mumbai में, cancer research Mumbai, cancer research Mumbai. ऐसे दो तीन बार बोलेंगे याद हो जाएगा। फिर मैं आपको एमसीक्यूज की फॉर्म में क्वेश्चन कराऊंगा तो सारे आपको याद मिलेंगे। दोस्तों नेशनल ट्यूबरकुलोसिस इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? ट्यूबरकुलोसिस आपका ये बेंगलोर में हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आता है सेंट्रल कोकोनट रिसर्च इंस्टीट्यूट, क्या बात है, कोकोनट आप लोग एकदम समझ गए होंगे, कोकोनट से एकदम केरल, ठीक है। सबसे ज़्यादा कोकोनट कहाँ पे होते हैं? आपके केरल, तो केरल आपका रिलेटेड हो जाएगा किससे? कोकोनट से। Central institute for cotton research कहाँ पे हो जाएगा दोस्तों? कॉटन रिसर्च, तो कॉटन रिसर्च आपका हो जाएगा नागपुर, ठीक है, कॉटन रिसर्च नागपुर। नेक्स्ट आता है central institute of virology. Virology जहाँ पे दोस्तों वायरस की जो वो होती है रिसर्च होती है वायरस के ऊपर, उसको वायरोलॉजी बोलते हैं। तो सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी कहाँ पर है? पुणे में। सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? रुड़की में। तो building research institute Roorkee. National brain research institute कहाँ पे है? मने मनेरे मनेसर, ये आपका हो जाएगा कहाँ पर? नेशनल ब्रेन इंस्टीट्यूट मानेसर में। Indian diamond institute, diamond institute, देखिए डायमंड और सूरत मतलब आप लोग आ, समझ ही पा रहे हैं, तो ये आपका हो जाएगा डायमंड इंस्टीट्यूट सूरत में है। डायमंड का काफ़ी बड़ा बाजार भी है और आ, मार्केट भी है सूरत में, ठीक है ना। चले कैटल ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट, भाई हिसार जो है ना एकदम दिमाग में आता है कैटल्स के लिए, ठीक है। मवेशी प्रजनन संस्थान हिसार में है और यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी ब्रीड है दोस्तों कैटल्स की, यानी कि बफेलोज की और ठीक है ना सभी जानवरों की। तो हिसार काफ़ी फेमस है दोस्तों मतलब एनिमल्स के लिए, तो ये आप लोगों को याद रखना है। कैटल्स ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट हिसार में है। Indian institute of soil science, soil science आपका भोपाल में है, ठीक है। Indian institute of spice research, spice research ये कहाँ पर है दोस्तों? कलीकट में। चले Netaji Subhash national institute of sports कहाँ पर है? पटियाला में है, ठीक है। Netaji Subhash national institute sports Patiala हो जाएगा। और Netaji Subhash sorry institute of plasma research Gandhinagar में है, plasma research, institute for plasma research, ठीक है। इंस्टीट्यूट ऑफ फूड सिक्योरिटी, तो फूड सिक्योरिटी गुरुग्राम यानी कि गुड़गांव में।
दोस्तों लखनऊ में कौन-कौन से संस्थान, संस्थान हैं? लखनऊ में काफ़ी सारे हैं, तो मैंने लखनऊ के सेपरेट लिख लिया और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। Central institute of, medical and atomic plants, ये आपको हो जाएगा, ठीक है, ये कहाँ पर है? लखनऊ में। Central institute for sub tropical horticulture, ये भी आपका कहाँ पर है? लखनऊ में। लखनऊ में दोस्तों है research design and standard organisation, ये भी कहाँ पर है? लखनऊ में, design and standard organisation. National bureau of fish genetic resource, ये भी कहाँ पर है दोस्तों आपका? National bureau of fish genetic resource, ये भी आपका लखनऊ में है। National research laboratory for conservation of culture property, ये भी कहाँ पर है दोस्तों आपका? लखनऊ में। कानपुर, तो नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट कानपुर, अ, मतलब, अ, नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट भी कानपुर में है, और, अ, Indian institute of pulses research ये भी कानपुर में है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। प्रयागराज में दोस्तों तो हरीश चंद्र अनुसंधान संस्थान, ये भी प्रयागराज में है, ठीक है, Harish Chandra research institute. Govind Ballabh Pant social science institute, ये भी आपका कहाँ पे है? प्रयागराज में है। आपका भारतीय चरगाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान झांसी में है, ये आप लोगों को याद रखना है। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान मथुरा में है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों central pulp and paper research institute ये कहाँ पर है? सहारनपुर में। और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजिकल्स ये आपका नोएडा में है। VV Giri national labour institute Noida में है ये भी, ठीक है ना, VV Giri national labour institute Noida में है। अब देखिए एक टेस्ट लेते हैं, और आप लोगों ने अगर कल वाली वीडियो नहीं देखी है दोस्तों, कल वाली वीडियो को जरूर देख लेना। कल वाली वीडियो में मैंने क्या कराया था, रिवॉल्यूशंस कराए थे, ठीक है, यानी कि जितने भी रिवॉल्यूशन से संबंधित क्वेश्चन है वो भी कराए थे और सारे रिवॉल्यूशन भी कराए थे। कल वाली वीडियो को जरूर देख लेना। और आज मैं, अ, कल 25 तक क्वेश्चन करा दिए थे, अब नेक्स्ट के यहाँ से 26 से स्टार्ट कर रहा हूँ। ये हमारी एक सीरीज चल रही है इसी प्रकार से। तो यहाँ पे दोस्तों भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में स्थित है, सॉरी ये अब बताइएगा, तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में स्थित है नई दिल्ली में। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। क्वेश्चन आता है भारतीय चावल अनुसंधान, अ, संस्थान खालिस्तान में स्थित है। ध्यान से सुनिएगा, मैं Indian institute of rice research पूछ रहा हूँ, central institute of rice research नहीं पूछ रहा हूँ। अगर सेंट्रल पूछा जाएगा तो कटक हो जाएगा, और अगर आपसे Indian institute of rice research पूछा जाएगा तो वो हैदराबाद होगा, जो कि इसमें ऑप्शन में नहीं है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। दो अलग अलग इंस्टीट्यूट है, Indian institute of rice research जो कि कहाँ पर है, हैदराबाद में, और एक है दोस्तों नेशनल या फिर सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि कटक में है, उड़ीसा में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान खालिस्तान में स्थित है। भारतीय गन्ना, अ, अनुसंधान संस्थान, तो तो ये कहाँ पर है मेरे प्यारे दोस्तों? बिल्कुल सही आंसर किया है आप लोगों ने, जितने भी स्टूडेंट नन ऑफ these लगा रहे हैं इनमें से कोई नहीं है, तो राइट आंसर इज लखनऊ, ठीक है, लखनऊ हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट इज केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान खालिस्तान में स्थित है। तो केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान दोस्तों कहाँ पर स्थित है? ये है शिमला में। कहाँ पर? शिमला में स्थित है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों तंबाकू बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? तंबाकू बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? तो तंबाकू बोर्ड का मुख्यालय है बिल्कुल गुटूर में, यानी सॉरी ये सी नहीं होगा जी होगा, इसको करेक्ट कर लेना, ठीक है। तो राइट आंसर इज गुटूर, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, ये केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान राजमुदीर तंबाकू बोर्ड गुटीर में है। केंद्रीय वन्य अनुसंधान संस्थान खालिस्तान में स्थित है, तो ये देहरादून में है दोस्तों, ठीक है। भारतीय लाख अनुसंधान संस्थान खालिस्तान में स्थित है, तो ये रांची में स्थित है। कहाँ पर? रांची, यानी कि C is the right answer. राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? राष्ट्रीय डेयरी, तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान दोस्तों करनाल में है, ठीक है, राइट आंसर इज बी. तो ये आप लोगों को याद रखना है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान खालिस्तान में स्थित है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान, तो केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान दोस्तों ये है आपका धनबाद में, तो right answer is option A. Question है केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये है आपका दोस्तों रुड़की में। कहाँ पर है? रुड़की। तो right answer is option B. Bharat में इंडियन डायमंड इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? तो डायमंड इंस्टीट्यूट जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था सूरत में हो जाएगा। क्वेश्चन आता है भारत में रबर बोर्ड कहाँ स्थित है? तो भारत में रबर बोर्ड दोस्तों केरल में स्थित है, तो right answer is option A Kerala, ठीक है। अगर मैं रबर बोर्ड के बारे में बात करूं तो रबर बोर्ड दे, दोस्तों देश में रबड़ उद्योग के समग्र विकास के लिए रबड़ अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के तहत भारत सरकार द्वारा गठित एक वैधानिक निकाय है। प्रधान कार्यालय केरल के कोट्टायम में है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। चलिए क्वेश्चन आता है भारत में केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये दोस्तों स्थित है आपका करनाल में, तो right answer is option D.
भारत में केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारत में केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान स्थित है नागपुर में। तो right answer is option C, ये आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म कहाँ स्थित है? तो भारत में केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म कहाँ स्थित है दोस्तों? हिसार में है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको ऑप्शन डी हो जाएगा। भारत में केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो ये है कोलम में, यानी कि right answer is option C. Question आता है, भारत में राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ स्थित है? जैविक खेती, तो ये है आपका गाजियाबाद में। ठीक है, भारत में राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ स्थित है? गाजियाबाद हो जाएगा। क्वेश्चन आता है, भारत में चाय बोर्ड कहाँ स्थित है? तो भारत में चाय बोर्ड दोस्तों स्थित है कोलकाता में। कहाँ है? कोलकाता में। अगला क्वेश्चन है, भारत में central institute of fresh water aquaculture कहाँ स्थित है? तो ये है भुवनेश्वर में स्थित है दोस्तों। क्वेश्चन आता है, भारत में खारा जल एक्वाकल्चर कहाँ स्थित है? तो खारा जल दोस्तों यहाँ पे है, ये चेन्नई में है। क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय पौधा संरक्षण प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर है? ये है दोस्तों हैदराबाद में। और नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय पशु स्वास्थ्य संस्थान कहाँ स्थित है? तो right answer is option Uttar Pradesh हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, उत्तर प्रदेश के बागपत में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान कहाँ स्थित है? ये स्थित है जयपुर में। और नेक्स्ट है, भारत में रोग जांच प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? रोग जांच प्रयोगशाला ये दोस्तों पुणे में स्थित है। नेक्स्ट आता है, भारत में यदार्चित कानून कुक्कुट निष्पादन परीक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? ये स्थित है गुरुग्राम में। तो right answer is option C. तो ये आप लोगों को याद रखना है दोस्तों। ठीक है, तो देखिए मैं आप लोगों को फिर बता दूं कि मेरी दो Special क्लासेस होती है Unacademy पर। ठीक है, एक तो ढाई बजे होती है और एक रात में ग्यारह बजे। दोस्तों रात के ग्यारह बजे वाला सेशन बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। आप मेरी प्रोफाइल एक बार फॉलो करके इस सेशन को जरूर देख लेना।
आपकी प्रैक्टिस में चार चांद लग जाएंगे अगर आप इस सेशन को रेगुलर देखना स्टार्ट करेंगे। रात में ग्यारह बजे रेगुलर देखना स्टार्ट करेंगे तभी जाके चार चांद लगेंगे। एक बार जरूर देख लेना, प्रैक्टिस बहुत बढ़िया हो जाएगी दोस्तों। SSC कैटेगरी में होता है रात में ग्यारह बजे। मेरी प्रोफाइल या टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा जहां से आप रेगुलर वीडियो का नोटिफिकेशन पा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट। और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys. Channel को Subscribe कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए Unacademy पर मेरी दो Special क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास notifications आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.